robert downey jr. वापस आ रहे हैं Dr. Doom के रोल में। एक बार इमेजिन करो, स्पाइडरमैन और बाकी Avengers इस विलन से कैसे लड़ेंगे जो Iron Man जैसा दिखता है। तो Marvel Studios और केविन फाइगी हर कॉमिक कॉन को ऑसम बना देते हैं अपने ज़बरदस्त अनाउंसमेंट से, और इस बार भी ऐसा ही हुआ। Thunderbolts का Trailer दिखा दिया गया, फैंटास्टिक फोर मूवी को नया टाइटल मिला, अगली Avengers मूवी का नाम अनाउंस हो गया जो कि है Avengers Doomsday, और सीक्रेट वॉर्स अभी भी स्लेट में है। Russo Brothers वापस आ रहे हैं Avengers Doomsday और सीक्रेट वॉर्स डायरेक्ट करने, और भी बहुत कुछ। तो दोस्तों मैं हूं अमन सिन्हा और आज हम बात करने जा रहे हैं Avengers Doomsday, Avengers Secret Wars और कॉमिक कॉन की सारी बड़ी Marvel अनाउंसमेंट्स के बारे में। वीडियो शुरू करने से पहले लाइक करना ना भूलें, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और बेल आइकन जरूर दबाएं। तो स्पॉयलर्स का ध्यान रखते हुए चलिए शुरू करते हैं। तो आइए क्रोनोलॉजिकली सारी अनाउंसमेंट्स डिस्कस करते हैं। आप क्रोनोलॉजी समझिए। सबसे पहले Captain America Brave New World के पैनल में जियान कार्लो एस्पोसितो ने अपना रोल रिवील किया। जब से Captain America Brave New World का टीजर Trailer हमारे सामने आया है, तब से फैंस सोच में है कि जियान कार्लो एस्पोसितो का रोल क्या है मूवी में। वो Brave New World के साथ रीशूट्स के थ्रू जुड़े और अलग-अलग नाम सामने आ रहे थे उनके कैरेक्टर को लेकर, पर जियान कार्लो ने खुद बता दिया कि Brave New World में वो king of the serpent society Sidewinder का रोल प्ले कर रहे हैं। इस कैरेक्टर का ह्यूमन नेम है सेथ वोल्कर। कॉमिक्स में ये कैरेक्टर पहले रॉक्सॉन ऑयल कंपनी के लिए सरपेंट क्राउन लेने जाता है, पर बाद में वो ये क्राउन दे देता है प्रेसिडेंट ह्यू जोन्स को। मैं देखना चाहूंगा कि जियान कार्लो के लेवल का एक्टर इस रोल को कैसे प्ले करेगा। Marvel फैंस के बीच सरपेंट सोसाइटी का नाम आज से नहीं है। एक Marvel फैन इवेंट में जब पहली बार फेज थ्री का स्लेट अनाउंस हुआ था, तब Captain America सरपेंट सोसाइटी नाम सामने आया था, पर बाद में पता चला कि यहाँ Captain America सिविल वॉर नाम है, सरपेंट सोसाइटी बस प्लेस होल्डर था। जियान कार्लो इस रोल के लिए बहुत एक्साइटेड हैं, जिससे फैंस के मन में सवाल खड़े हो रहे हैं कि Brave New World के मेन विलन वही तो नहीं। साथ ही साथ ये भी कंफर्म हो गया कि Brave New World में तियामुत से एडमेंटियम निकलेगा। प्लस एक फुटेज भी सामने आई मूवी की जिसमें हैरिसन फोर्ड के थंडरबोल्ट रॉस को ट्रांसफॉर्म होते हुए दिखाया गया रेड हल्क में। कॉमिक कॉन में Thunderbolts का पहला Trailer दिखाया गया। नॉर्मली Marvel हर बार एक ना एक मूवी का Trailer कॉमिक कॉन की ऑडियंस के लिए एक्सक्लूसिवली लेकर आता ही है। इस बार Trailer सामने आया Thunderbolts का। इस Trailer में दिखाया गया कि येलेना मिलने आती है रेड गार्डियन से उसके अपार्टमेंट में, जहां वो उसे बोलती है कि जीने का एक ही मकसद है, दूसरों की जान लेना। जिसके बाद इनका आमना सामना होता है Bucky Barnes, John Walker, Ghost और टास्क मास्टर से। और तब इन सबको पता चलता है कि इन्हें एक ही मिशन पर भेजने के लिए चुना गया है और ये सब पूछना चाहते हैं कि क्यों। Thunderbolts अभी 5 मई 2025 की रिलीज के लिए शेड्यूल्ड है, तो उसके Trailer को वर्ल्ड वाइड हम हद से हद इस साल नवंबर दिसंबर से पहले एक्सपेक्ट नहीं कर सकते।
हालांकि मैं अभी भी जानना चाहता हूं कि Thunderbolts के टाइटल में एस्टरिस्क का क्या मतलब है। कॉमिक कॉन में फैंटास्टिक फोर को नया टाइटल मिला। द फैंटास्टिक फोर मूवी का अब एक नया नाम है, the fantastic four first steps. अब जहां ये टाइटल सजेस्ट कर रहा है कि ये फैंटास्टिक फोर टीम Marvel में लंबी टिकने वाली है और इस मूवी में उनके पहले कदम पड़ेंगे, वहीं ये भी क्लियर है कि यहाँ हमें स्पेस मिशन दिखेगा जो कि फर्स्ट स्टेप है एक नए फ्यूचर की तरफ। पैनल में इस फिल्म के बारे में बताया गया कि ये 1960s के रेट्रो फ्यूचर में सेट है, जहां टेस्ट फुटेज दिखाई गई रैल्फ इनेसन के गैलेक्टस की। फैंटास्टिक फोर पहली मूवी होगी Marvel फेज 6 की, जहां ये भी बात हुई कि प्रोडक्शन स्टार्ट हो जाएगा कॉमिक कॉन के खत्म होते ही। केविन फाइगी ने आगे ये भी बताया कि Captain America Brave New World में दिखने वाले कैरेक्टर्स, फैंटास्टिक फोर में दिखने वाले कैरेक्टर्स और Thunderbolts में दिखने वाले कैरेक्टर्स हमें आने वाली Avengers मूवी में दिखेंगे। अगला बड़ा अनाउंसमेंट हुआ कि Avengers कैंग डायनेस्टी अब बन गई है Avengers Doomsday. तो Marvel ने साफ साफ क्लियर कर दिया है कि वो जोनाथन मेजर्स के कैंग के साथ आगे नहीं बढ़ रहे और इसी के साथ Avengers कैंग डायनेस्टी का नाम बदल कर रख दिया गया है Avengers Doomsday, जहां ये क्लियर है कि कैंग की जगह Dr. Doom मल्टीवर्स के लिए खतरा बनकर आएगा। कौन Dr. Doom को प्ले करने वाला है इस बारे में आगे बात करेंगे, पर Marvel कहीं ना कहीं अब 2015 की सीक्रेट वॉर्स कॉमिक बुक की स्टोरी की तरफ बढ़ रहा है, जहां Avengers के सामने डूम ही होता है बैटल वर्ल्ड पर राज करते हुए। अब जहां फैंस चिंता में थे कि कैंग के हटने से वो बात नहीं आएगी, वही अब मैं कहूंगा कि डूम का दिखना अपग्रेड है, खासकर इस फैक्ट के साथ कि डूम को कौन प्ले करेगा। अगला बड़ा कॉमिक कॉन अनाउंसमेंट हुआ कि दोनों Avengers मूवी को Russo Brothers ही डायरेक्ट करेंगे। Russo Brothers जिन्होंने Captain America Winter Soldier, Captain America Civil War और Avengers इन्फिनिटी वॉर और एंड गेम को डायरेक्ट किया है, वो वापस आ रहे हैं Avengers Doomsday और Avengers सीक्रेट वॉर्स के लिए। इसका बहुत सेंस बनता है क्योंकि Marvel ऑलरेडी इन जबरदस्त डायरेक्टर्स के साथ काम कर चुका है। इनके लिए इस लेवल के प्रोजेक्ट को हैंडल करना कोई नई बात नहीं होगी और इन्होंने ऑलरेडी Marvel में तगड़े आउटपुट दे दिए हैं। तो Russo Brothers का वापस आना हम फैंस के लिए अच्छी खबर है। प्लस कैंग डायनेस्टी का नाम डूम्सडे होने के साथ साथ Avengers सीक्रेट वॉर्स का लोगो भी चेंज हो चुका है। सबसे बड़ा कॉमिक कॉन अनाउंसमेंट था कि robert downey jr प्ले करेंगे Dr. Doom Avengers Doomsday में। ये था सबसे बड़ा शॉक पूरे कॉमिक कॉन का। Iron Man robert downey jr MCU में वापस आ रहे हैं, पर Iron Man के रोल में नहीं बल्कि Dr. Doom के रोल में। अब ऑब्वियसली वो Tony Stark वेरिएंट होंगे जो कि ईवल बन गया, और Tony Stark के लेवल का जीनियस वर्ल्ड डोमिनेशन नहीं बल्कि मल्टीवर्स डोमिनेशन की तरफ ही बढ़ेगा। अब जो फैंस थोड़े परेशान थे कैंग की कहानी के अंत से, उनके लिए robert downey jr का Avengers मूवी में विलन बनना बहुत बड़ा अपग्रेड माना जाएगा। आप ये इमेजिन करो कि बाकी Avengers का क्या रिएक्शन होगा जब वो अपने सामने अर्थ के सबसे महान हीरो को विलन के रूप में देखेंगे। इसका पूरा सेंस बन रहा है इस वेरिएंट वाले माहौल में। ये रिवील जबरदस्त था, मानना पड़ेगा Marvel और robert downey jr की प्रेजेंटेशन हमेशा से ऑसम रही है। आज से 19 साल पहले robert downey jr ने 2005 की फैंटास्टिक फोर मूवी में Dr. Doom का रोल प्ले करने की बात चल रही थी और समय का पहिया ऐसा चला कि robert downey jr ये रोल आखिर प्ले कर ही रहे हैं। अब ये कुछ ऐसा नहीं है जिसे आप कहो कि Marvel अब कुछ भी कर रहा है। जो लोग नहीं जानते उन्हें मैं ये भी बताना चाहूँगा कि कॉमिक्स में ऐसा हो चुका है। अर्थ 5012 में एंथनी स्टार्क टाइटेनस नाम के विलन का सामना करते हुए अपने इतने साथी खो देता है कि वो एक वायलेंट पर्सन बन जाता है, जो कि आगे रीड रिचर्ड्स को अपोज करता है, ये बोलते हुए कि उसके साथियों की डेथ उसकी वजह से हुई, और तब वो बनता है आर्मर Dr. Doom, जिसका फेस जलाता है जॉनी स्टॉर्म। अब यहाँ स्टोरी को थोड़ा मैच करने की कोशिश करें तो किसी यूनिवर्स में हो सकता है टोनी थैनोस के खिलाफ अपने इतने साथी खोए कि वो वायलेंट पर्सन बन जाए और नाम ले ले Doctor Doom. Avengers Doomsday release होगी मई 2026 में और Avengers सीक्रेट वॉर्स रिलीज होगी मई 2027 में। ये लिटरली ऐसा लग रहा है कि Avengers इन्फिनिटी वॉर और एंड गेम जैसा टाइम वापस आ रहा है। तो दोस्तों ये थी बड़ी अनाउंसमेंट्स Marvel की तरफ से कॉमिक कॉन में। DC की तरफ से जेम्स गन ने नया लोगो रिवील कर दिया है, द बॉयज की तरफ से prequel series what rising announce हुई है और हाउस ऑफ ड्रैगन के एपिसोड 7 की स्क्रीनिंग हुई कॉमिक कॉन में। पर मैं आपसे जानना चाहूंगा कि आपका क्या रिएक्शन है robert downey jr के वापस आने के बारे में। पर फिर भी अगर मुझसे कोई डिटेल मिस हो गई हो या आपको कोई नया फैक्ट है इस वीडियो से रिलेटेड तो प्लीज हमें कमेंट पर जरूर बताएं या हमारे सोशल मीडिया हैंडल पर हमारे साथ शेयर करें। हम हर जगह हैं। तो दोस्तों हाउस ऑफ ड्रैगन जबरदस्त चल रहा है और अगर आप उसके एक एक एपिसोड का ब्रेकडाउन देखना चाहते हैं तो मैं आपको हमारी house of dragon episode breakdown playlist recommend करूंगा। साथ ही साथ अगर आपको वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। वैसे कई सारे सुपर कंटेंट के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you guys, this is Aman Sinha, you are super super. Peace.